Hello friends, welcome to my YouTube channel and welcome to my class. And कैसे हैं सभी लोग? आई होप फ्रेंड्स आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, हमारी सीरीज चल रही है question tag की, जिसमें हमने पार्ट वन को कवर कर लिया है और अब हम लोग part-2 को देखेंगे। तो देखते हैं फ्रेंड, चलिए क्लास स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। चलिए अब हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं। देखिए हमारा जो रूल्स हैं देख लेते हैं। दो रूल्स हम लोग कवर कर चुके हैं, ये हमारा थर्ड रूल्स है। देखते हैं क्या है रूल्स में। In case in auxiliary is not there in the statement, मतलब ये कह रहा है कि अगर कोई भी सेंटेंस में, कोई भी स्टेटमेंट में अगर एक्सिलरी वर्ब ना दिया हो, कौन से, जैसे do does did ये सब ना दिया हो तो नहीं, ये बात नहीं कही गई। यहाँ पे ये कहा गया है कि अगर एक्सिलरी कोई भी मतलब कि एक्सिलरी वर्ब ना दिए गई हो तो उसकी जगह हम क्या लगाएंगे, do does या did से वो सेंटेंस को, question tag को हम बनाएंगे, ये बात कही गई है। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए देख लेते हैं इस रूल के अकॉर्डिंग हम लोग कुछ सेंटेंस देखेंगे। देखिए जैसे क्या है, she plays chess beautifully, she plays chess beautifully. अब देखिए यहाँ पे क्या लगाया गया है, प्लेज वर्ब। अब ये हमारा टेंस कैसा है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का सिंपल सेंटेंस है। ठीक है, प्रेजेंट इंडेफिनिट का सिंपल सेंटेंस यहाँ पे दिया गया है और क्योंकि पता है आपको कि सिंपल सेंटेंस में कोई भी वर्ब मतलब कि हेल्पिंग वर्ब यूज नहीं होती है, डू या डज यूज नहीं होता है। तो अब हम इस किसके अकॉर्डिंग लगाएंगे, इसके अकॉर्डिंग लगाएंगे। ये हमारा सिंगुलर है तो सिंगुलर की जगह हम क्या लगाते हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट में डज लगाते हैं। ठीक है फ्रेंड, क्या लगाते हैं, डज। और ये हमारा सेंटेंस कैसा है, स्टेटमेंट कैसा है, पॉजिटिव है, तो हमारा question tag कैसा बनेगा, नेगेटिव। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डजेंट, क्योंकि ये हमारा है सिंगुलर, तो सिंगुलर की जगह हमारा जो हेल्पिंग वर्ब होती है डज लगती है, तो क्या हो जाएगा, डजेंट, और उसके बाद प्रोनाउन क्या है, she, she लगा देंगे, फिर क्वेश्चन मार्क। बात क्लियर हुई ना, क्योंकि हर जगह क्या आता था, कोई हेल्पिंग वर्ब आ जाते थे उसको रख के और नॉट लगा के हम सब्जेक्ट लिख देते थे, लेकिन यहाँ पे तो हेल्पिंग वर्ब आया ही नहीं। तो जब नहीं आया तो हमको ये समझना पड़ेगा ये किस टेंस का है, ठीक है, कैसा वाक्य है और किसके अकॉर्डिंग कौन सी हम वर्ब फॉर्म यूज करेंगे। ठीक है फ्रेंड, तो उसी तरीके हम लोग question tag लगाएंगे। इसी का देख लीजिए और भी देख लीजिए एग्जाम्पल, जैसे है वी प्ले फेयर, क्या है, वी प्ले फेयर, हम मेला, है ना, में खेल खेल मतलब कि खेलते हैं। तो अब यहाँ पे देखा जाए तो वी प्ले फेयर, यहाँ पे क्या है, प्लूरल है ना प्ले, क्योंकि यस तो लगा नहीं है। किसके अकॉर्डिंग, इसके अकॉर्डिंग। तो ये सेंटेंस कैसा है, सेंटेंस हमारा पॉजिटिव है, किस टाइप का है, सिंपल सेंटेंस है, और कौन से टेंस का है, प्रेजेंट का है, प्रेजेंट इंडेफिनिट का। ठीक है, प्रेजेंट इंडेफिनिट का है, तो उसके अकॉर्डिंग हमको क्या लगानी है, डू या डज लगानी है। लेकिन सब्जेक्ट क्या है, प्लूरल, तो उसी के हिसाब से वर्ब भी प्लूरल आया है। तो प्लूरल में प्रेजेंट इंडेफिनिट में हम कौन सा लगाते हैं, डू या, डू या डज में क्या लगाते हैं, डू लगाते हैं हमेशा। तो ये हमारा पॉजिटिव सेंटेंस है, तो इसका question tag कैसे बनेगा, नेगेटिव। तो क्या हो जाएगा, डोंट, फिर सब्जेक्ट क्या है, वी, वी लगाएंगे क्वेश्चन मार्क, यही हमारा बन जाएगा question tag. ठीक है फ्रेंड, चलिए अब देख लेते हैं next, they went to park, they went to park, तो इसका क्या हो जाएगा, डिडंट दे, क्योंकि ये क्या है, दे वेंट टू पार्क, ये भी हमारा है किसका, प्रेजेंट इंडेफिनिट का, वो पास्ट इंडेफिनिट का है ना, क्योंकि यहाँ पे, ए, वर्ब भी कौन सी फॉर्म लगी, सेकंड। तो पास्ट इंडेफिनिट का जो सिंपल सेंटेंस होता है उसमें कोई भी हेल्पिंग वर्ब यूज नहीं होती है, हमेशा वर्ब की कौन सी फॉर्म यूज होती है, सेकंड फॉर्म यूज होती है। ठीक है, कैसी फॉर्म है, सेकंड फॉर्म है, तो सेकंड फॉर्म है तो हमको पता चल गया कि पास्ट इंडेफिनिट का है। जब हम इसका question tag बनाएंगे तो हमारे क्या लग जाएगी, डिड लग जाएगी। ठीक है, डिडेंट दे, क्योंकि हमारा पॉजिटिव है तो question tag कैसा बनेगा, नेगेटिव बनेगा। आई होप फ्रेंड ये चीज़ें आपको क्लियर हो रही होंगी। ठीक है, चलिए देखते हैं next rule. Barely, hardly, no, neither, none, nobody, no one, nothing, seldom, scarcely, rarely. ठीक है, इन सब में अगर ये कहीं भी आ रहा है तो ये हमेशा कैसे माने जाएंगे, अगर ये वर्ड हमेशा अगर कहीं भी कोई भी सेंटेंस में मिल रहे हैं तो आप उस सेंटेंस को क्या मानेंगे, नेगेटिव सेंटेंस मानेंगे। क्या मानेंगे, नेगेटिव स्टेटमेंट माना जाता है, क्योंकि इनका सबका सेंस होता है नेगेटिव। ठीक है, तो क्या माने जाएंगे, नेगेटिव सेंटेंस से उनका नेगेटिव सेंस माना जाएगा। तो उसका पॉजिटिव सेंटेंस अगर ये वर्ड लगे तो पॉजिटिव, तो उसका नेगेटिव question tag कैसे बनेगा, पॉजिटिव बनेगा। कैसे बनेगा question tag, पॉजिटिव, लेकिन इनका सेंस कैसा होता है, नेगेटिव। बात क्लियर हुई ना कि मतलब बेयरली अगर आ जाए कोई भी सेंटेंस में तो उसका भी हमारा सेंटेंस किस में होगा, नेगेटिव सेंटेंस में हो जाएगा। हार्डली आएगा तब भी नेगेटिव सेंटेंस, नो का तो आप जानते ही नेगेटिव होता है, नाइदर ना तो ये भी होता है नेगेटिव, नन कोई नहीं ये भी होता है negative, nobody, no one, nothing, seldom, ठीक है, स्कैर्सली, रेयरली, ये सब क्या होते हैं, सब नेगेटिव सेंस देते हैं। ठीक है, तो इसीलिए हमारा जो स्टेटमेंट होता है वो बन जाता है नेगेटिव। देखिए for example, he had nothing, He had nothing. अब नथिंग यहाँ पे क्या है, नथिंग हमारा सेंस दे रहा है नेगेटिव का। क्या दे रहा है, नेगेटिव। तो हमारा सेंटेंस कैसा हो गया, नेगेटिव सेंटेंस हो गया। तो हमारा question tag कैसा बनेगा, पॉजिटिव बनेगा। देखिए हैड है, हैड लगाया, ही लगाया, यही हमारा क्या बन गया, पॉजिटिव सेंटेंस। बात क्लियर हुई ना? तो इन इन चीज़ों को याद रख लेना है, जितने भी मैंने वर्ड बताए हैं ये चीज़ें अगर याद कर लेंगे तो आपका question tag कभी भी रॉन्ग नहीं होगा। ठीक है, देख लेते हैं next example. She seldom weeps. She seldom weeps मतलब कि वह कभी-कभी रोती भी है। ठीक है, तो यहाँ पे जो सेल्डम है, सेल्डम का मतलब क्या है, नेगेटिव सेंस है। क्या है, नेगेटिव सेंस है। तो जब नेगेटिव सेंस है तो हमारा सेंटेंस कैसे बन गया, नेगेटिव। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा question tag कैसे बनेगा, पॉजिटिव, क्योंकि हमेशा अपोजिट होता है। तो she seldom weeps, weeps हमारा क्या है, वीप्स हमारा है सिंगुलर, वर्ब में यस लग गए तो वो सिंगुलर बन गई है। तो ये हमारा बन गया प्रेजेंट इंडेफिनिट का सिंपल सेंटेंस। तो उसके अकॉर्डिंग हम क्या लगाएंगे, डू या डज। अगर सिंपल है, सिंगुलर है तो सिंगुलर के अकॉर्डिंग हम डज लगा देंगे, फिर क्या लगा देंगे, शी। यही हमारा राइट हो गया। बात क्लियर हो गई ना फ्रेंड? बिल्कुल। देखिए ये जितनी भी चीज़ें आपको बताई जा रही हैं, आपका कोई भी एग्जाम हो, चाहे वो one day exam हो या भी कोई टीचिंग एग्जाम हो, कोई भी एग्जाम हो, अगर जिसमें English grammar आती है तो यहाँ से क्वेश्चन आपको ज़रूर एक से दो नंबर में देखने को मिलेंगे। ठीक है, और इसी टाइप से जैसे हमने आपको बताया बिल्कुल हूबहू ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए आप लोग इनको बहुत अच्छे से पढ़ लेना है, आपको ध्यान में रख लेना है ये चीज़ें। नेक्स्ट रूल्स देख लेते हैं हम लोग। If the statement and introductory subject with it then the subject of the tag becomes as follows. कुछ स्टेटमेंट होते हैं जो ए, इन, मतलब कि इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट फॉलो करते हैं, तो वहाँ पे सब्जेक्ट टैग कैसे बनता है, बिकम्स एज ए फॉलो, इस तरीके कुछ फॉलो करते हैं। देख लीजिए, जैसे सब्जेक्ट वहाँ पे क्या दिया हो, इंट्रोडक्टरी मतलब इंट्रोड्यूस कर रहा हो। देखिए जैसे स्टेटमेंट क्या है, दिस क्या है सब्जेक्ट, उसमें क्या दिया हो दिस, तो उसको हम किसमें टैग में क्या लिख देंगे, उसकी जगह इट लिखेंगे। क्या लिखेंगे, इट। ये चीज़ बहुत अच्छे से याद में रख लेनी, ठीक है। देख लीजिए दिस का क्या बन जाएगा, इट बनेगा। ये सब्जेक्ट है, ये इधर क्या है, सब्जेक्ट है, स्टेटमेंट के सब्जेक्ट है, और इधर सब्जेक्ट है ऑफ टैग, टैग का सब्जेक्ट ये बनाएंगे। ठीक है, देखिए दिस है अगर स्टेटमेंट में तो उसका question tag में हम सब्जेक्ट क्या लिखेंगे, it. That है स्टेटमेंट में सब्जेक्ट तो किसका क्या लिखेंगे, इट। अगर दीज है स्टेटमेंट सब्जेक्ट तो उसका क्या लिखेंगे हम, दे लिखेंगे। अगर दोज है तो भी हम क्या लिखेंगे, दे लिखेंगे question tag में। इसी तरीके क्या है, वन है तो वन का तो वन ही लिखेंगे, देयर का देयर ही लिखेंगे, इट का इट लिखेंगे। तो ये चीज़ें आप लोग स्क्रीनशॉट इसका ले लीजिए क्योंकि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है।
और ये चीज़ें भी आप बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि अगर दिस आया है तो बहुत लोग दिस ही लगा देते हैं, दैट आया है तो दैट ही लगा देते हैं, तो ये बिल्कुल रॉन्ग होता है। इनकी जगह हमको क्या लगाना है, इट लगाना है। और दिस दोज हैं तो इनकी जगह हमको क्या लगाना है, दे लगाना है। ठीक है फ्रेंड। और वन है तो वन की जगह वन, देयर की जगह देयर, इट की जगह इट। ये चीज़ें आपको ध्यान में रख लेनी है। देखिए फॉर एग्जांपल कैसे लिखेंगे इनको, जैसे क्या दिस इज माई पेन, यहाँ पे सब्जेक्ट क्या दिया गया है, दिस दिया गया है, दिस इज माई पेन, यह मेरा पेन है। तो यहाँ पे दिस की जगह देखिए इज है, क्योंकि पॉजिटिव सेंटेंस तो हमारा नेगेटिव question tag बनेगा, तो इजेंट लिख दिया। अब यहाँ पे देखिए इट लिखा गया ना, इट किसके अकॉर्डिंग, दिस के अकॉर्डिंग, क्योंकि दिस की जगह हमको question tag में क्या लिखना है, इट लिखना है। ठीक है, बात क्लियर हुई ना। इसी तरह से देख लीजिए, there is a cow, there is a cow, यहाँ पे देयर आया ना, बिल्कुल, तो इसीलिए हम क्या लिखेंगे, क्योंकि हमारा पॉजिटिव है तो इसका बन जाएगा नेगेटिव इजेंट। अब देयर का क्या उसमें बताया था, देयर ही बताया था, तो ये हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा, ये भी राइट हो जाएगा। बात क्लियर हो गई ना फ्रेंड, ये चीज़ें आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो रही होंगी। ठीक है फ्रेंड, अब देख लेते हैं नेक्स्ट रूल। देखिए, if the subject of the statement, अगर स्टेटमेंट का सब्जेक्ट कैसा हो, एन इनडेफिनिट प्रोनाउन में दिया गया हो, कैसा प्रोनाउन, इनडेफिनिट, जो अनिश्चित प्रोनाउन हो, तो then the subject of the tag will be, तो कैसा question tag बनेगा, इसमें क्या लिखा जाएगा, हमेशा दे लिखा। अगर कोई भी अनिश्चित प्रोनाउन आ रहा है उसका सब्जेक्ट स्टेटमेंट का, तो उसको question tag बनाते समय हम क्या लिखेंगे, उसमें दे सब्जेक्ट लिखेंगे। देखिए जैसे, जैसे क्या है, समबडी इनवाइटेड मी, है ना, कुछ लोगों ने मुझे इनवाइट किया, तो यहाँ पे जो समबडी है, क्योंकि ये निश्चित नहीं है, ये हमारा इनडेफिनिट प्रोनाउन है। अगर हमारा ये इनडेफिनिट प्रोनाउन है तो उन्होंने बताया है इसकी जगह हमको क्या लिखना है, दे यूज करना है। क्या लिखना है, दे यूज करना। तो नेगेटिव, ये हमारा क्या है, ये हमारा पॉजिटिव सेंटेंस है, समबडी इनवाइटेड मी, तो हमारा टैग कैसे बनेगा, नेगेटिव बनेगा। तो क्या बन जाएगा, डिडंट दे। क्या बन जाएगा, डिडंट दे। ठीक है फ्रेंड, और यहाँ पे देख लीजिए जैसे क्या है, none can cheat me, none can cheat me, तो यहाँ पे कैसा है, नन कैसा है, नन हमारा कैसा सेंस देता है, हमेशा नेगेटिव सेंस देता है। तो ने नन की जगह क्या हो जाएगा, नन कैन चीट मी। अभी इसकी जगह ये देखा जाए तो क्या है, इनडेफिनिट प्रोनाउन है। कैसा प्रोनाउन है, इनडेफिनिट प्रोनाउन है। तो इनडेफिनिट प्रोनाउन की जगह हमको क्या लिखना है, दे यूज। ये सब्जेक्ट के रूप में आया है। ठीक है, तो कैन हमारा क्या हो गया, वर्ब हो गई, और उसके बाद सब्जेक्ट क्या लिखेंगे, नन की जगह दे यूज करेंगे। यही हमारा रूल्स कह रहा है। कोई भी इनडेफिनिट प्रोनाउन आ जाए, अगर स्टेटमेंट का सब्जेक्ट इनडेफिनिट प्रोनाउन है तो उसको question tag में चेंज करते हुए हम क्या लगा देंगे, दे यूज करेंगे। आई होप फ्रेंड ये चीज़ें आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुई होंगी। देख लेते हैं नेक्स्ट रूल।
देखिए, if the subject of the statement is nothing, everything, something और anything, then the subject of the tag will be it. देखिए अब इसमें क्या कह रहा है कि अगर स्टेटमेंट का सब्जेक्ट क्या हो, जैसे दे दिया गया हो नथिंग दे दिया गया हो स्टेटमेंट में, सब्जेक्ट के रूप में नथिंग आ जाए, सब्जेक्ट के रूप में एवरीथिंग आ जाए, समथिंग आ जाए, एनीथिंग आ जाए, ठीक, कोई भी थिंग से स्टेटमेंट स्टार्ट हो, ठीक है, एवरीथिंग, नथिंग, समथिंग, एनीथिंग, ये question tag का सब्जेक्ट अगर वो ये स्टेटमेंट का सब्जेक्ट अगर बन रहा है तो हम इसको question tag में चेंज करते हुए क्या लगा देंगे, इनकी जगह क्या लगाएँगे, इट का प्रयोग करेंगे। जैसे अभी तक हम दे का प्रयोग करते थे ना, समबडी, दे जब भी इंडेफिनिट प्रोनाउन होते थे तो उनकी जगह हमने दे का यूज किया, लेकिन जब हम यहाँ पे स्टेटमेंट का सब्जेक्ट अगर समथिंग, नो, नथिंग, है ना, एवरीथिंग, अगर ऐसे कोई आ जाते हैं, एनीथिंग, तो इसकी जगह हमको क्या लगा देना है, question tag में सब्जेक्ट इट यूज कर देना। देखते हैं फॉर एग्जाम्पल से, देख लीजिए, जैसे क्या है, एवरीथिंग इज फाइन, मतलब सब कुछ अच्छा है, तो एवरीथिंग आया ना, तो इसकी जगह उन्होंने क्या कहा है कि आप इट लगाएँ, तो हम इट लगा देंगे। लेकिन हमारा सेंटेंस कैसा है, पॉजिटिव सेंटेंस, तो अगर पॉजिटिव सेंटेंस है तो हम क्या बन जाएगा, हमारा question tag नेगेटिव बन जाएगा, तो क्या हो जाएगा, इजंट इट, ठीक है, इजंट हो गया, इसके अकॉर्डिंग इजंट हो गया, और एवरीथिंग के जगह हम क्या लिखेंगे, इट लगाएँगे और क्वेश्चन मार्क, तो ये हमारा राइट बन गया। इसी तरीके देख लीजिए, ये क्या है, देखिए जैसे क्या है, nothing has improved, nothing has improved. अब देखा जाए तो ये हमारा सब्जेक्ट के रूप में नथिंग आया है, आया है ना, तो इसकी जगह हम, ये हमारा सब्जेक्ट है, तो नेगेटिव का जब हम बनाएँगे वो question tag तो इट लगा देंगे, ठीक है। बाकी हैज है, देखा जाए तो हमारा नेगेटिव सेंटेंस, तो इसका हमारा क्या, क्योंकि नथिंग हमारा क्या देता है सेंस, नेगेटिव का देता है, तो जब नेगेटिव का देता है तो हमारा question tag कैसे बन जाएगा, पॉजिटिव बन जाएगा। तो हैज लगाया, उसके बाद नथिंग की जगह हमको क्या लिखना है, इट लिखना है, फिर उसके बाद क्वेश्चन मार्क, तो ये हमारा हो गया question tag, ठीक है। इसी तरीके देख लीजिए, नेक्स्ट एग्जांपल देख लीजिए, जैसे है something will be good, something will be good, something आया ना, तो अब यहाँ पे हमने बताया था ना जितने भी एनीथिंग, समथिंग, एवरीथिंग, ये सब अगर आ जाए सब्जेक्ट के रूप में तो हमको क्या लिख देना है, उसकी जगह इट लगा देना है। तो यहाँ पे देखा जाए तो हमारा सेंटेंस कैसा है, सेंटेंस हमारा है पॉजिटिव, तो इसका हम बनाएँगे कैसे, नेगेटिव बन जाएगा क्वेश्चन। तो विल का क्या हो जाता है, वांट हो जाता है, फिर उसके बाद क्या हो जाएगा, समथिंग की जगह इट हो जाएगा, और यही हमारा बिल्कुल सही ऑप्शन बन जाएगा। तो आई होप फ्रेंड्स ये चीज़ें बहुत अच्छे से आपको क्लियर हो रही होंगी। जितने भी question tag के हम रूल्स बता रहे हैं आप लोग उनको नोट डाउन कर लीजिए, या फिर आप वीडियो को दो से तीन बार देखिए तो आपको ये चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो जाएँगी फ्रेंड्स, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए अब हम लोग क्लास को यहीं पे ओवर करेंगे। आई होप चीज़ें आपको बहुत क्लियर हो गई होंगी। और क्लास को ओवर करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें। Thank you so much.